राजस्थान के बूंदी से पुलिस ने भड़काऊ बयान देने वाले दो मौलवियों को गिरफ्तार किया है, जिनकी जमानत पर आज सुनवाई होने वाली है। पुलिस को शक है कि उदयपुर में हुई कन्हैया की हत्या में भी इनका हाथ हो सकता है। नुपुर शर्मा के बयान के बाद 3 जून को हुए प्रदर्शन में दोनों मौलवी शामिल हुए थे और कुछ भड़काऊ भाषण दिए गए थे, जिनका वीडियो इंटरनेट पर खूब वायरल हुआ है। गिरफ्तारी के बाद मौलवियों को कोर्ट में पेश किया गया और कोर्ट ने दोनों मौलवियों को 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है।
यूक्रेन की सेना ने ज़ापोरिज़िया इलाके में मौजूद रूस के एक हथियार डिपो को अमेरिका से मिली M777 howitzer से तबाह कर दिया। यूक्रेन की तरफ से यह दावा किया गया कि इस हमले में रूसी सेना को बहुत नुकसान पहुंचा और उसके कई सैनिकों की मौत हो गई। इस हमले का एक वीडियो भी जारी किया गया जिसमें यूक्रेन की सेना हथियारों के उस गोदाम पर अमेरिकी तोप से गोले दागती दिखाई दी। जैसे ही हथियारों के उस गोदाम पर तोप का गोला गिरा, वहां जोरदार धमाका हुआ। धमाका इतना भीषण था कि आसपास का पूरा इलाका थर्रा गया। गिरने के साथ ही वहां आग का बवंडर उठता दिखा और धूल और धुएं के गुबार ने पूरे इलाके को ढक लिया। इधर झारखंड में रांची के पास तमारा घाटी में पहुंचते ही मोबाइल फोन पर तारीख और समय बदलने की घटना ने लोगों को हैरत में डाल दिया, जिसके बाद देश भर के कई वैज्ञानिक इसकी वजह जानने में जुट गए, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में उस इलाके से गुजरने वाले कई लोगों ने दावा किया कि उनके मोबाइल फोन में दिख रहा समय खुद आगे बढ़ गया, वो भी 1-2 मिनट नहीं बल्कि करीब 1.5 साल आगे बढ़ गया, जिसके वीडियो वायरल होने पर हड़कंप मच गया।
खास पॉइंट पर एक स्ट्रेच है जहां पर इस तरह का टाइम जो है वो चेंज हो रहा है, मोबाइल में आगे का दिखा रहा है।
लोगों के लिए हैरानी का सबब बन चुकी इस घटना का सबसे ज्यादा असर उस इलाके में मौजूद एक स्कूल पर पड़ रहा है, जहां की प्रिंसिपल ने दावा किया कि उनका स्कूल अचानक वक्त बदलने की वजह से ऑनलाइन अटेंडेंस नहीं बना पा रहा है, क्योंकि 2022 की अटेंडेंस दर्ज करने पर अचानक साल बदलकर 2024 हो जाता है।
सारे स्टाफ और सारे बच्चों का अटेंडेंस बनने का है, लेकिन वह डेट चेंज हो जाने के कारण उसमें वो नहीं बन पाता है।
वहीं किसी ने तैमारा घाटी में टाइम आगे बढ़ने की घटना को जमीन के नीचे मौजूद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड का असर बताया, तो कोई इसे दैवीय शक्ति बताने लगा। हालांकि इसकी असल वजह वैज्ञानिकों की रिसर्च के बाद ही सामने आ पाएगी। जबकि इस इलाके में पहले भी कई बार रिसर्च की जा चुकी है, जिनमें तैमारा घाटी के एक इलाके से कुछ ऐसे पत्थर मिले जिनसे वहां मैग्नेटिक चट्टान होने का पता चला था। शुरुआती रिसर्च के बाद कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि इन्हीं चट्टानों की वजह से एक खास इलाके में फोन का टाइम जोन बदल जाता है, लेकिन वैज्ञानिकों ने अंतिम नतीजे तक पहुंचने के लिए अभी काफी रिसर्च किए जाने की जरूरत बताई है। राष्ट्रपति चुनाव के लिए प्रचार अभियान तेज हो गया। एनडीए की राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू हिमाचल प्रदेश के सोलन पहुंची, जहां उन्होंने सीएम जयराम ठाकुर और दूसरे नेताओं से मिलकर समर्थन करने की अपील की। वहीं विपक्ष के प्रत्याशी यशवंत सिन्हा ने छत्तीसगढ़ के रायपुर में अपने पक्ष में वोट मांगे। राष्ट्रपति चुनाव के बाद 6 अगस्त को उपराष्ट्रपति का चुनाव होगा और उसी दिन गिनती भी की जाएगी।
कन्हैया हत्याकांड की जांच पर राजस्थान पुलिस ने बड़ा दावा किया है। उदयपुर में कन्हैया की हत्या के आरोपियों का कनेक्शन पाकिस्तान से है। पुलिस ने बयान जारी करते हुए कहा कि एनआईए इस हत्या को कोई आतंकी घटना नहीं मान रही है, जबकि राजस्थान पुलिस का दावा इससे अलग है। पुलिस ने यह भी कहा कि इस केस में एनआईए का अभी तक का जांच का नतीजा रही। अभी तक कन्हैया मामले की जांच कर रही केंद्र सरकार की एजेंसी एनआईए के साथ राजस्थान पुलिस की एसआईटी भी कर रही थी, लेकिन अब राजस्थान पुलिस को जांच से जुड़े सारे दस्तावेज एनआईए को सौंपने होंगे और राजस्थान पुलिस के अधिकारी एनआईए को जांच में सहयोग करेंगे।
यूक्रेन ने एक बार फिर चेचन कमांडर रमजान कादिरव की फौज का मजाक उड़ाते हुए एक वीडियो जारी किया, जिसमें एक चेचन लड़ाका यूक्रेन के एक इलाके में जोरदार फायरिंग करता नजर आया। 4 महीनों से ज्यादा वक्त से चल रही जंग में चेचन लड़ाके रूस की सेना के साथ मिलकर लड़ रहे हैं। लेकिन यूक्रेन ने 125 दिन से ज्यादा वक्त से जारी इस जंग के दौरान कई बार कादिरव के लड़ाकों के वीडियो जारी करके उनका मजाक उड़ाया। एक बार फिर उसने एक वीडियो जारी किया जिसमें एक चेचन लड़ाका फायरिंग करता दिखाई दिया। यूक्रेन ने उसकी लड़ाई को झूठा करार दिया, जबकि चेचन कमांडर रमजान कादिरव अपने लड़ाकों को बेहद खूंखार और बेरहम योद्धा बताते नहीं थकते। कादिरव ने भी यूक्रेन से जंग के दौरान कई बार ऐसे वीडियो जारी किए जिनमें उनके लड़ाके यूक्रेन की सेना पर भीषण हमले करते नजर आए। और ऐसे वीडियो जारी करके कादिरव ने एक दो बार नहीं बल्कि दर्जनों बार अपने लड़ाकों की तारीफों के पुल बांधे। लेकिन यूक्रेन ने चेचन लड़ाके का मजाक उड़ाते हुए जो वीडियो जारी किया उसने कादिरव के दावे की हवा निकाल दी। यूक्रेन ने दावा किया कि रमजान कादिरव के लड़ाके ऐसे दुश्मनों से लड़ रहे हैं जो दिखाई ही नहीं देते, और ऐसे ही नहीं दिखाई देने वाले दुश्मनों पर गोलियां बरसाकर चेचन लड़ाके खुद अपनी पीठ थपथपा रहे हैं। यूक्रेन ने जो वीडियो जारी किया उसमें कादिरव का एक लड़ाका एक सुनसान इलाके में ताबड़तोड़ फायरिंग करता दिखाई दिया। रेल की पटरियों के बीच खड़ा चेचन लड़ाका एक तरफ निशाना लगाकर गोलियां चलाता नजर आया। इस दौरान वो तेजी से पीछे की तरफ हटता भी रहा। कादिरव के लड़ाके को देखकर ऐसा लगा मानो वो सामने खड़े दुश्मन पर फायरिंग भी कर रहा हो और उससे बचने की कोशिश भी। लेकिन इसी वीडियो के जरिए यूक्रेन ने रमजान कादिरव और उनके लड़ाकों की हंसी उड़ाई। यूक्रेन ने दावा किया कि जिस जगह चेचन लड़ाके ने हमले का वीडियो बनाया वहां दूर दूर तक यूक्रेन की सेना मौजूद ही नहीं थी। और यह पहली बार नहीं है जब यूक्रेन ने जंग में रूसी सेना के साथ मिलकर लड़ रहे चेचन लड़ाकों का मजाक उड़ाया हो। कुछ रोज पहले ही उसने कादिरव के लड़ाकों की भेड़ों के झुंड से तुलना कर दी थी, और जिसके लिए यूक्रेन ने एक वीडियो भी जारी किया था। वीडियो में भेड़ों का एक झुंड सड़क पर जाता दिखाई दिया था। इन भेड़ों पर रूसी हमले के समर्थन का प्रतीक बन चुके जेड निशान बने थे। वही जेड निशान जिन्हें जंग की शुरुआत से ही पुतिन की सेना ने अपने टैंकों, ट्रकों और बख्तरबंद गाड़ियों पर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था। जैसे जैसे जंग आगे बढ़ी, जेड निशान रूस के यूक्रेन पर हमले के समर्थन का प्रतीक बन गया। लेकिन उसी निशान का सहारा लेकर यूक्रेन ने चेचन लड़ाकों का मजाक उड़ाया था। यूक्रेन ने यह वीडियो जारी करते हुए तंज किया था कि कादिरव की टिकटॉक फौज की नई टुकड़ी आ गई। असल में यूक्रेन कई बार इस तरह के दावे करता रहा है कि रमजान कादिरव के लड़ाके असली जंग लड़ ही नहीं रहे। और अपने दावे को सही साबित करने के लिए यूक्रेन ने कई बार ऐसे वीडियो भी जारी किए जिनमें दावा किया गया कि चेचन लड़ाके बिना किसी टारगेट के ही फायरिंग कर रहे हैं, यानी वो सिर्फ दिखावे की जंग लड़ रहे हैं और ऐसी सेना के खिलाफ लड़ रहे हैं जो उन पर कभी जवाबी हमला ही नहीं बोलती। इतना ही नहीं, यूक्रेन ने तो चेचन लड़ाकों की लड़ाई के उन वीडियो को भी झूठा बताया जिनमें वो यूक्रेन की सेना के ऊपर भीषण हमले करते दिखाई दिए। यूक्रेन ने जंग के बीच जो वीडियो जारी करके पहले भी कादिरव के लड़ाकों की हंसी उड़ाई थी, उसमें 3 चेचन लड़ाके एक सड़क पर खड़े होकर जोरदार फायरिंग करते नजर आए थे। जिस तरफ उन्होंने फायरिंग की वहां कई खंबे नजर आए, जिनमें एक पर ट्रैफिक लाइट लगी दिखाई दी। यूक्रेन ने इसी का जिक्र करते हुए दावा किया था कि कादिरव के लड़ाकों ने ट्रैफिक लाइट को निशाना बनाया। यूक्रेन ने यह दावा भी किया था कि चेचन लड़ाकों की ऐसी दिखावे की फायरिंग का ही नतीजा था कि वहां से न तो किसी की मौत की खबर आई और न ही कोई घायल हुआ था। फडणवीस ने अपना कार्यभार संभाल लिया। महाराष्ट्र के नए डिप्टी सीएम का पद संभालने के अगले दिन देवेंद्र फडणवीस सचिवालय पहुंचे, जहां उन्होंने अधिकारियों के साथ बैठक की। वहीं एमएनएस अध्यक्ष राज ठाकरे ने देवेंद्र फडणवीस को खत लिखा, जिसमें उन्होंने सीएम न बनने पर उनकी तारीफ की। इधर बीजेपी कार्यकर्ताओं ने अपनी सरकार बनने पर मुंबई के पार्टी दफ्तर पर डांस करते हुए जश्न मनाया।
कन्हैयालाल हत्याकांड के बाद राजस्थान के कई जिलों में आज भी इंटरनेट सेवा पर रोक जारी रहेगी। शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए प्रशासन ने इंटरनेट पर पाबंदी लगाई है। साथ ही राजस्थान में एक महीने के लिए धारा 144 भी लागू है। उदयपुर और राजसमंद जिले में आज शाम 5:30 बजे तक इंटरनेट बंद रहेगा। इसके अलावा आपको बता दें कि जयपुर, दौसा और अलवर में भी इंटरनेट बंद रखने के आदेश दिए गए हैं, जबकि सीकर और झुंझुनू में इंटरनेट सेवा को बहाल कर दिया गया है।
यूक्रेन युद्ध में रूस को सीरिया से मिली सीख काफी काम आई। हाल ही में तुर्की ने ज़ेलेंस्की को 3 और बायरख्तार TB2 drone देने की घोषणा की, जिसके बाद सीरिया और रूस का वो पुराना कनेक्शन फिर चर्चा में आ गया, जब सीरिया में रूस के सैनिकों पर कई ड्रोन हमले हुए थे। क्योंकि रूस बशर अल असद सरकार के समर्थन में खड़ा था, जिस वजह से उसे सीरिया के विद्रोहियों के बनाए गए ड्रोन का सामना करना पड़ा था। उस वक्त आरोप तो ये भी लगे थे कि कुछ ड्रोन बशर अल असद के विद्रोहियों को सीरिया के पड़ोसी देश तुर्की से पहुंचाए गए थे। तब सीरिया के इस गृह युद्ध में रूस की फौज के लिए इन ड्रोन से डटकर लड़ना बड़ी चुनौती था। केवल सीरिया ही नहीं, लीबिया में भी रूस के समर्थन वाले गुटों का अंत भी तुर्की के इन्हीं ड्रोन से करने की कोशिश थी, जिसने रूसी सरकार को यह सोचने का समय दे दिया था कि तुर्की के इन ड्रोन से निपटने के लिए करना क्या है। यही वजह रही कि जब पुतिन ने यूक्रेन में अपने स्पेशल ऑपरेशन की शुरुआत की, तब उन्हें यह पता था कि दुश्मन के खिलाफ आगे कैसे बढ़ना है और उसे कैसे धूल चटानी है। हालांकि रूस के लिए उस वक्त भी बायरख्तार TB2 drone गले की हड्डी बन गए थे, जिनसे शुरुआत में यूक्रेन की तरफ से रूसी सैनिकों पर ताबड़तोड़ हमले किए गए। ऐसे में पुतिन ने सीरिया वाली तकनीक अपनाई, वो तकनीक जिसके जरिए रूस ने सीरिया में जंग के दौरान विद्रोहियों का सफाया कर दिया था, जिसका इस्तेमाल उसने पहले मारियोपुल में किया था और अब पूर्वी यूक्रेन के डोनबास में कर रहा है। मारियोपुल की लड़ाई जीतने के बाद रूस ने तुर्की के बायरख्तार TB2 drone को मार गिराने की कुछ तस्वीरें भी शेयर की थी।
जिसके बाद बारख्ताश TB2 drone जैसे ताकतवर ड्रोन के सफाये की चर्चा शुरू हो गई। रूसी रक्षा मंत्रालय के मुताबिक ड्रोन हमलों से निपटने के लिए उसके पास 2015 से ही रणनीति तैयार है, जिसका मतलब यह कि उसके पास जंग में इस्तेमाल होने वाले ड्रोन को तबाह करने का पूरा प्लान मौजूद है और इन ड्रोन से लड़ना उसके लिए अब बाएं हाथ का खेल है।
लेकिन ये सारी बातें तब उठी जब तुर्की ने यूक्रेन को 3 और बायरख्तार TB2 drone देने का ऐलान किया।
जिसके बाद सीरिया में बशर अल असद सरकार के समर्थन वाली सेना और तुर्की के समर्थन वाले विद्रोहियों के बीच छिड़ी लड़ाई का जिक्र छिड़ गया, क्योंकि ये वो जंग थी जिसमें तुर्की के समर्थन वाले विद्रोही सीरिया पर कब्जे की लड़ाई लड़ रहे थे। हालांकि सीरिया के समर्थन वाली सेना और रूस मिलकर उनका मुकाबला करने में जुटे रहे। तब रूस की सेना ने सीरिया में अपना एक एयरबेस बनाया था और उसके पास विद्रोहियों से लड़ने के लिए 6 एयर डिफेंस सिस्टम मौजूद थे और उस एयरबेस की सुरक्षा के लिए रूस ने काफी ऊंचाई से सर्वेलेंस शुरू कर दी थी। उसके बावजूद रूस की सेना को कई ड्रोन हमलों का सामना करना पड़ा, जिस वजह से यह कहा जाता है कि 2018 तक सीरिया ड्रोन हमलों से निपटने के लिए किसी ट्रेनिंग ग्राउंड की तरह हो गया था, जहां सैनिक ये सीखते थे कि दुश्मन के ड्रोन को कैसे निशाने पर लेना है। कन्हैया लाल की हत्या के बाद राजस्थान पुलिस के कई अधिकारियों पर गाज गिर गई। उदयपुर हत्याकांड के बाद वहां आईजी और एसपी के तबादले कर दिए गए। अब प्रफुल्ल कुमार को उदयपुर रेंज का नया आईजी तो विकास कुमार को नया एसपी नियुक्त किया गया। वहीं उदयपुर में भारी सुरक्षा के बीच भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा निकाली गई, जबकि जयपुर में प्रशासन ने धारा 144 का हवाला देते हुए ये यात्रा रद्द कर दी। उधर राजस्थान के बूंदी में मौलाना नदीम अख्तर सकाफी को भड़काऊ बयान देने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया।